Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो आज जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारा यूनिट है सिक्स, ठीक है। हमने यहाँ पर फिफ्थ यूनिट तक के सभी अपने लॉन्ग जो क्वेश्चन है हमारे, उनको हमने कवर किया है। आज हम डिस्कस करेंगे सिक्स यूनिट का फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है आपका सिक्स यूनिट का, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें और सबसे पहले आपको वीडियो प्राप्त हो सके, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ रहे हैं Bsc पार्ट वन के लिए, आपका Bsc पार्ट वन है और सेमेस्टर भी आपका कौन सा है, फर्स्ट सेमेस्टर है, ठीक है, जिसमें हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका सिक्स यूनिट का। तो सिक्स यूनिट का पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो हमारा स्टीरियो आइसोमरिज्म यानी कि त्रिविम समावयवता होती है, उसको वो, वो क्या होती है, ठीक है। कह रहा है त्रिविम समावयवता से आप क्या समझते हैं, यानी कि त्रिविम समावयवता से आप क्या समझते हैं, what do you understand by stereo isomerism. तो ये जो आइसोमरिज्म है ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। समावयवता, समावयवता, ठीक, आइसोमर जिसे कहते हैं, आइसोमरिज्म, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। तो आज हम केवल इसकी बात करेंगे, ठीक है। स्टीरियो आइसोमरिज्म जानेंगे, स्टीरियो आइसोमरिज्म क्या होता है पूछ लेगा, इस पर टिप्पणी कीजिए, इससे आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं स्टीरियो आइसोमरिज्म। तो स्टीरियो आइसोमरिज्म की अगर हम बात करें, स्टीरियो आइसोमर, ठीक है, त्रिविम समावयवता। तो ये जो त्रिविम समावयवता होती है ये दो प्रकार की होती है आपकी, कौन कौन सी, ज्यामितीय और प्रकाशिक समावयवता, ठीक है, जिसे हम कहते हैं ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल। तो इन दोनों को हम पढ़ेंगे किसमें, त्रिविम समावयवता। तो सबसे पहले जानना है कि त्रिविम समावयवता आखिर होता क्या है। तो सबसे पहले देखिए त्रिविम समावयवता यानी कि स्टीरियो आइसोमरिज्म की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है कि किसी यौगिक के परमाणुओं अथवा मूलकों द्वारा अंतरिक्ष में विभिन्न स्थान ग्रहण करने के कारण उत्पन्न समावयवता को त्रिविम समावयवता कहते हैं। अब किसी यौगिक, ठीक है, कोई यौगिक है, किसी यौगिक के परमाणु, उसमें जो परमाणु होंगे या मूलक, ठीक है, फ्री रेडिकल यानी कि इलेक्ट्रॉन पेयर, तो उनका अंतरिक्ष में विभिन्न स्थान ग्रहण करना, मतलब वो अंतरिक्ष में किस तरह से अपने आप को स्टेबल रखते हैं, यानी कि किस तरह से वो एक आकृति में बन जाते हैं, तो वही क्या कहलाती है, त्रिविम समावयवता कहलाती है। अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर हम ले लें सी एच थ्री और सी एच सॉरी।
ये आपके आ गया C H three, C H three, C H double bond C H और ये आपका सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री। तो इसको कहते हैं टू ब्यूटीन। क्या हो जाएगा ये, टू ब्यूटीन हो जाएगा। अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएं, ठीक है, क्या बनाएं, स्ट्रक्चर बनाएं, तो इसकी दो फॉर्म प्रेजेंट, दो फॉर्म बन सकती हैं, ठीक है। क्या बन जाएंगी, इसकी दो फॉर्म आपकी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। ये कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, इस कार्बन से एक हाइड्रोजन लगा है आपका, एक क्या लगा है, मिथाइल ग्रुप लगा है, ठीक। इधर भी एक क्या लगा है आपका, मिथाइल ग्रुप लगा है, दूसरा क्या लगा है, हाइड्रोजन ग्रुप लगा है, ठीक है। ये एक स्ट्रक्चर हो गया। दूसरे स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो दूसरा भी सेम आपका ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन, यहाँ पे क्या लगा हुआ है आपका, एक मिथाइल ग्रुप। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन, और दूसरा क्या है, यहाँ पर एक मैथिल मैथिल ग्रुप, ठीक है। तो इसकी दो संभावनाएं पॉसिबल हैं, ठीक है। तो इसके दो स्ट्रक्चर हम कह सकते हैं कि बन सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इनका जो त्रिविम समावयवता होता है, उनका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है, मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है वो कैसा होगा, सेम होगा। मॉलिक्यूलर फार्मूला कैसा होगा, सेम। देख लो ये दोनों का कैसा है मॉलिक्यूलर फार्मूला, सेम, लेकिन इनका जो अरेंजमेंट होता है, अरेंजमेंट वो कैसा होता है, वो डिफरेंट होता है, ठीक है। अरेंजमेंट कैसा होगा, डिफरेंट होगा। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा लेकिन इनका जो अरेंजमेंट होगा वो कैसा होगा, डिफरेंट होगा, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है, इनका जो अरेंजमेंट, बस यही त्रिविम में यानी कि स्पेस में इनका जो अरेंजमेंट होता है वही क्या कहलाता है, उसी घटना को हम कहते हैं त्रिविम समावयवता। क्या कहते हैं, स्टीरियो आइसोमर्जम, स्टीरियो आइसो आइसोमेरिज्म, ठीक है। इसी घटना को हम स्टीरियो आइसोमेरिज्म कहते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं कि जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी, ज्यामितीय और प्रकाशिक। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ज्यामितीय के बारे में। कह रहा है त्रिविम समावयवता दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी, नंबर एक ज्यामितीय यानी कि ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, दूसरा आपका कह रहा है प्रकाशिक समावयवता यानी कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। सबसे पहले हम जानेंगे ज्यामितीय क्या होती है, यानी कि ज्यामितीय समावयवता आखिर होती क्या है, ज्यामिति, ठीक। तो इसमें देखो कह रहा है जब दो कार्बन परमाणु या एक कार्बन परमाणु एक नाइट्रोजन परमाणु से परस्पर द्विबंध से तथा वे भिन्न भिन्न परमाणुओं से अथवा मूलकों से जुड़े रहते हैं, यानी कि कह रहा है जब दो कार्बन परमाणु हो या तो दो कार्बन परमाणु हो जो आपस में डबल बॉन्ड द्वारा जुड़े रहते हैं, जुड़े हों, ठीक है, इस तरह से कह रहा है, या कह रहा है एक कार्बन, एक कार्बन हो आपका, एक कार्बन परमाणु और एक नाइट्रोजन परमाणु से, नाइट्रोजन परमाणु से कौन से बंध द्वारा, दो बंध द्वारा, दो, दो बंध द्वारा जुड़ा रहा हो। कह रहा है वे भिन्न भिन्न परमाणुओं से अथवा मूलकों से जुड़े हों और जे ये जो होंगे ये भिन्न भिन्न परमाणु या मूलकों से आपके जुड़े हो सकते हैं। जैसे मैं बात करूं यहाँ पर ए बी कार्बन, और यहाँ पर मैं बात कर दूं आपका ए बी, यहाँ पर भी लिख दो, ठीक है, यहाँ पर ए बी और ये कार्बन, और यहाँ पर आपका ए लिख दो, ठीक है। तो ये हो गया कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, और ये जो कार्बन है वो अन्य दो दो डिफरेंट यानी कि भिन्न भिन्न परमाणुओं से जुड़ा हुआ है या मुक्त मूलकों से जुड़ा हुआ है, ठीक है। ठीक सेम इसमें भी है, ये जो कार्बन है ये दो अन्य भिन्न भिन्न तरह के परमाणुओं से जुड़ा हुआ है। ऐसे ये नाइट्रोजन का है एक से जुड़ा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर इसकी बैलेंसी मतलब संतुष्ट हो, संतुष्ट हो जाएगी एक ही परमाणु के जुड़ने से, ठीक। इतना कह रहा है जैसे कि चित्र में दिखाया गया आपको ए बी सी, ये कार्बन अगले वाले कार्बन से डबल बॉन्ड से जुड़ा रहा जुड़ा है, जिस पर भी आपके ए और बी यानी कि सेम एटम जुड़े हुए हैं दोनों कार्बन परमाणु पे, जो कि कार्बन कार्बन आपस में डबल बॉन्ड से लगे हुए हैं। यह कह रहा कि ए बी सी ये कार्बन है, दूसरा क्या है नाइट्रोजन परमाणु जिसपे एक ए परमाणु लगा हुआ है, ठीक है, भिन्न भिन्न। तब इन परमाणुओं का स्वतंत्र घूर्णन संभव नहीं होता है, यानी कि स्वतंत्र घूर्णन मतलब रोटेशन, इनको अगर हम घुमाएंगे तो ये आपस में स्वतंत्र रूप से घूम नहीं पाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें, ये हमने दो पेन ले लिए, ठीक है, हम यहाँ पर अगर दो पेन ले लें और इधर क्या लगा हुआ है, एक कार्बन ये लगा हुआ है, दूसरा कार्बन आपका ये आ जाएगा, ठीक है। अब इनको अगर आप रोटेट कराओगे इस तरह से तो एक समय ऐसा आएगा कि इन दोनों के बीच में क्या आ जाएगा, एक नॉट पड़ जाएगी, ठीक है, और ये घूम नहीं पाएंगे। तो इनका क्या हो, स्वतंत्र रोटेशन संभव नहीं हो पाता, यानी कि ये घूम नहीं पाते हैं, ठीक है। जब घूम नहीं पाएंगे तो क्या होगा, तो कह रहा है इसके फलस्वरूप इन परमाणुओं से जुड़े हुए दो भिन्न समूह एक दूसरे के सापेक्ष अंतरिक्ष में दो रूप ग्रहण कर लेते हैं। अब इन्हीं परमाणु जो लास्ट में जुड़े हुए हैं ना कार्बन कार्बन से, ये घूम नहीं पाते हैं तो क्या करेंगे, स्पेस में यानी कि अंतरिक्ष में ये क्या करेंगे, दो भिन्न रूप ग्रहण कर लेंगे, ठीक है। इन दो रूपों को क्या कहते हैं, ज्यामितीय समावयवी कहते हैं। ये दोनों रूप क्या कहलाएंगे, ज्यामितीय समावयवी, समा सॉरी समावयवी, ये क्या कहलाएंगे, समावयवी। और ये घटना क्या कहलाएगी, समावयवता, ठीक है। इसी घटना को हम कहते हैं समावयवता, तथा इस घटना को ज्यामितीय समावयवता कहते हैं, जो निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया गया है, ठीक है। तो ये घटना आपकी कौन सी कहलाती है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। तो देखो ये दो आपके पास कोई आइटम दे रखे हैं, ठीक है, कंपाउंड दे रखे हैं। ये कार्बन कार्बन के बीच में क्या है आपका डबल बॉन्ड है, ठीक है, ये डबल बॉन्ड है जिसपे इस वाले कार्बन पे आपका क्या लगा हुआ है, बी और ए। इस वाले कार्बन पे भी आपको सेम चीज मिल जाएगी, बी और ए। अब देखो जब ये दोनों सेम चीजें <clears throat> जैसे यहाँ पर ए ए और बी बी आपको दिखाई दे रहा है, ये दोनों सेम चीजें अगर यहाँ से बीच में से काटने पर आपको ये दोनों सेम चीजें एक तरफ नजर आती हैं, तो इस घटना को हम कहते हैं सिस। क्या कहते हैं, सिस आइसोमर। क्या कहते हैं, सिस आइसोमर।
ठीक, ये एक एक पोजीशन, ये मतलब एक कंडीशन आपकी ये बन सकती है, ठीक है, फर्स्ट। सेकंड में क्या हो सकता है, ये दोनों आइटम क्या होता है कि एक यहाँ पर हो सकता है, ए ये यहाँ पर होगा तो दूसरा ये यहाँ पर, मतलब ये दो कंडीशंस आपकी यहाँ पर बन सकती हैं। तो सेकंड कंडीशन में दिखाया कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, ये आपस में रोटेट नहीं कर पाएगा, तो इससे जो लगे हुए परमाणु होंगे वो क्या करेंगे, अपने आप को अंतरिक्ष में यानी कि इस तरह से व्यवस्थित कर लेंगे कि चारों परमाणुओं के बीच में मोर स्पेस यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस रहे, ठीक। अब देखो यहाँ पर ये जो हमारा ए परमाणु है, कौन सा है, ए परमाणु, तो ए परमाणु देख लो, एक यहाँ पर है ए परमाणु, सॉरी ये ये परमाणु आपका यहाँ पर है और आपके एक यहाँ पर हो गया। अगर आप यहाँ पे इससे बीच से काटोगे तो क्या हो जाएगा, आपको दोनों परमाणु जो है सेम परमाणु दोनों अलग अलग दूसरी तरफ नजर आएंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इस कंडीशन में, सॉरी ये, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ट्रांस, क्या कहते हैं, ट्रांस आइसोमर। तो ये हो गया आपका सिस और ट्रांस आइसोमर। कह रहा है जब जब समावयवियों में समान समूह द्विबंध के एक ओर होते हैं, यानी कि दोनों सेम समूह क्या होंगे, द्विबंध के एक ही साइड में होंगे, तो उसे उसे समपक्ष या सिस समावयवी कहते हैं। तो उसको हम उस कंडीशन को क्या कहते हैं, सिस समावयवी, ठीक है। और जब समान समूह द्विबंध के विपरीत दिशा में होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, विपक्ष या ट्रांस समावयवी। दोनों अगर अलग अलग होंगे, जैसे आपके सेकंड कंडीशन में दिखाया, तो इसको हम क्या कहते हैं, ट्रांस या विपक्ष समावयवी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया पहला, ठीक, ज्योमेट्रिकल। दूसरा हम बात करें, दूसरा कहता है ऑप्टिकल आइसोमरिज्म, यानी कि प्रकाशिक समावयवता। ऑप्टिकल आइसोमरिज्म किसे कहते हैं, तो ऑप्टिकल आइसोमरिज्म की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, कोई ऐसा कंपाउंड होगा आपका, कह रहा है जो यौगिक समतल ध्रुवित प्रकाश के तल यानी कि प्लेन पोलराइज लाइट को घुमाने की शक्ति रखता है। कोई ऐसा यौगिक जो समतल प्रकाश, जो समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को घुमा सकता है, ठीक है, जिसमें घुमाने की शक्ति होती है। समतल प्रकाश मतलब एक ही तल में प्रकाश के जो वाइब्रेशंस होंगे वो केवल एक ही तल में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो उसको कोई ऐसा आ, मतलब यौगिक होगा जो इसको घुमा सकता है, ठीक है, हल्का सा चाहे इधर रोटेट कर दे चाहे इधर रोटेट कर दे, ठीक है, इसको घुमा दे, ठीक है, वही यौगिक, तो उसे क्या कहते हैं, उसे प्रकाशिक समावयवी कहते हैं। तो वो यौगिक क्या कहलाएगा जो इसको घुमा देगा, प्रकाशिक समावयवी, यानी कि ऑप्टिकली एक्टिव कहलाता है। और इस गुण को हम प्रकाशिक समावयवता कहते हैं। इस गुण को हम गुण को हम क्या कहते हैं, यानी कि ऑप्टिकल एक्टिविटी कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑप्टिकल एक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कुछ, यानी कि ये होता क्या है।
कह रहा है जब जब साधारण प्रकाश निकॉन निकोल प्रिज्म से गुजरता है, यानी कि साधारण प्रकाश, यानी जब साधारण प्रकाश होता है तो उसके जो कंपन होते हैं वो सभी दिशाओं में समान रूप से जो है गति करते रहते हैं। तो निर्गत प्रकाश किरण केवल एक ही तल में कंपन करती है, ठीक है, इसे समतल ध्रुवित प्रकाश कहते हैं। कह रहा ध्रुव ध्रुव घूर्णन पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। जो हमारे ध्रुवण घूर्णक पदार्थ होते हैं यानी कि प्लेन पोलराइज सब्सटेंस होते हैं, वो हमारे दो तरह के होते हैं। कौन कौन से? पहला कह रहा है जो समतल ध्रुवित प्रकाश को दाईं ओर घुमा दे, यानी कि दाईं ओर इस तरफ हल्का सा घुमा दे इसको, ठीक है, थोड़ा दाईं ओर घुमा दे, उन्हें हम कहते हैं दक्षिण द्विध्रुव घूर्णक। क्या कहते हैं? दक्षिण ध्रुवण घूर्णक, यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी। क्या कहते हैं? डेक्स्ट्रो रोटेटरी पदार्थ कहते हैं। इन्हें डी प्रतीक या प्लस धन चिन्ह से इनको प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। जो इधर को घूम जाएगा उसे हम डी से या प्लस के चिन्ह से इसको हम प्रदर्शित करते हैं, यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहते हैं, जो इधर को घुमा देगा, ठीक है, राइट हैंड साइड में। दूसरा पदार्थ आपका कौन सा हो सकता है? कह रहा है जो समतल ध्रुवित प्रकाश को बाईं ओर घुमा दे। अब किधर घुमाना है? अब आपको इधर बाईं ओर घुमा देगा, ठीक है, बाईं ओर घुमा देगा, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें वाम ध्रुवण घूर्णक यानी कि लीवो रोटेटरी कहते हैं। इसे स्मॉल एल या ऋण प्रतीक से प्रदर्शित करते हैं। जब डी तथा एल पदार्थों की समान मात्रा मिला दी जाए, इन दोनों को आपस में मिला दिया जाए, ये क्या था हमारा एल और ये क्या हमारा डी, इन दोनों की आपस में मात्रा को अगर हम मिला दें डी और एल को, तो इसको मिलाने के बाद जो हमें आ, मतलब मिलेगी, एक नई फॉर्म मिलेगी, उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम क्या कहेंगे? तो उसको रेसिमिक मिश्रण कहते हैं, ठीक है। जो हमें मिश्रण मिलेगा इसे हम कहते हैं रेसिमिक मिश्रण। क्या कहते हैं? रेसिमिक, रेसिमिक मिश्रण आपको ये मिल जाएगा। कब? जब आप डी फॉर्म और एल फॉर्म दोनों को डेक्स्ट्रो रोटेटेड और लीवो रोटेटेड फॉर्म को 50-50% मतलब आधा आधा मिला दें समान मात्रा में, तो हमें जो मिश्रण मिलेगा वो कैसा होगा आपका, उसको हम रेसिमिक मिश्रण कहते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि रेसिमिक मिश्रण क्या होता है या रेसिमिक मिक्सचर क्या होता है, किसे कहते हैं, तो आपको बता देना है। यानी कि जो हमारे डी और एल पदार्थ होते हैं, यानी कि किसी पदार्थ की जो हमें डी और एल समावयवताएं मिलती हैं या डी और एल पोजीशंस मिलती हैं, ठीक है, उन्हीं को हम आपस में मिला देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, तो हमें मिल जाएगा रेसिमिक मिक्सचर, ठीक है। पैरा प्राप्त होता है इसको डी एल प्रतीक धन प्लस और माइनस यानी कि धन और ऋण चिन्ह से भी हम इसको क्या करते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं। अब देखिए हम बात करते हैं एग्जाम्पल, जैसे ये आपका क्या है, ये आपका कोई प्रकाश है, ठीक है, क्या है, साधारण प्रकाश जो सभी तलों में कंपन करता हुए सभी दिशाओं में गति कर रहा है, ठीक है, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट अब हमने क्या ले लिया, एक ये आपका क्या निकोल प्रिज्म, जहां से इस प्रकाश को गुजारा जाएगा, ठीक है। निकोल प्रिज्म से हम क्या करेंगे, इस प्रकाश को गुजारेंगे। जब इस प्रकाश को निकोल प्रिज्म से गुजारा जाएगा तो ये क्या करेगा, केवल एक ही दिशा में गति करेगा, ठीक है। इसको हम कहेंगे समतल ध्रुवित प्रकाश। क्या कहते हैं, समतल ध्रुवित प्रकाश, जो केवल एक ही तल में गति कर रहा है, ठीक है, ऊपर नीचे, ये एक ही तल में गति कर रहा है, ठीक है, ऊपर और नीचे, ये तो ये आपका हो जाएगा समतल ध्रुवित प्रकाश। इसी को कहते हैं हम समतल ध्रुवित प्रकाश। अब देखो इसको इसको किसी ऐसे विलयन से गुजारा जाए जो इसको घुमा दे, यही ऊपर पढ़ा था ना, कोई ऐसा विलयन या ऐसा यौगिक जो समतल ध्रुवित प्रकाश को घुमाने की शक्ति रखता है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं ऑप्टिकल एक्टिव, ठीक। तो इस यहाँ पर कोई ऐसा पदार्थ होगा यहाँ पर जो इसको घुमा देगा, चाहे इधर आपका दक्षिणावर्त घुमा दे, चाहे आपका वामावर्त घुमा दे, ठीक है। तो वही पदार्थ हमारा क्या कहता है, ऑप्टिकल एक्टिव कहलाता है। और ये घटना क्या कहलाती है आपकी, ऑप्टिकल एक्टिविटी कहलाती है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इसके आगे की कहानी। ये आपका इतना हो गया, इसके आगे ये समतल जो समतल ध्रुवित प्रकाश है, इसको कौन सा पदार्थ इसको मतलब रोटेट कर सकता है, क्या कंडीशंस होती हैं। ये आपका इतना जो लिखा हुआ है यहाँ पर, इसका ये आप ना चाहो तो ना लिखो, लेकिन मैं बताना चाहूँगा आप यहाँ तक तो नोट ही कर देना, ठीक है। विशिष्ट घूर्णन की अगर हम बात करें, स्पेसिफिक रोटेशन, स्पेसिफिक रोटेशन मतलब देखो क्या कह रहा है, कह रहा है ध्रुवित घूर्णक को, ध्रुवित घूर्णन को विशिष्ट घूर्णन में प्रदर्शित करते हैं। जो हमारा ध्रुवित घूर्णन होता है, मतलब प्लेन पोलराइज लाइट लगाने के बाद में जो आपका समतल ध्रुवित प्रकाश होता है, इस किसी यौगिक के सामने इसको रखा जाता है तो ये क्या होता है, ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी या लीवो रोटेटरी गुण प्रदर्शित करता है। तो उसी को कह रहा यह घूर्णक घूर्णन के अंशों की वह संख्या है, भाई कितना कितना घूर्णन हो रहा है इसमें, ठीक है, की वह संख्या है जो समतल ध्रुवित प्रकाश को एक ग्राम प्रति मिलीलीटर, ये ध्यान रखने वाली बात है आपको, एक ग्राम प्रति मिलीलीटर सांद्रण वाले विलयन को एक डेसीमीटर, एक डेसीमीटर बराबर दस घन से दस सेंटीमीटर होता है आपके एक डेसीमीटर में, लंबाई के विलयन में प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है। तो ये कब प्राप्त होता है, अंशों की वह संख्या है जिसको हम कहाँ प्राप्त करें, यानी कि कोई ऐसा विलयन हो, कैसा विलयन हो, एक ग्राम, ठीक है, एक ग्राम प्रति मिलीलीटर, एक ग्राम प्रति मिलीलीटर सांद्रता वाला आपके पास कोई विलयन होगा, ठीक है, जिसको हम कितने कितनी लंबाई में फैला दें, जिसको हम फैला दें यानी कि एक डेसीमीटर, एक डेसीमीटर बोले तो दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर वाले लंबाई में हम इसको अगर फैला देंगे तो वहां पर हमें जो घूर्णनों की संख्या प्राप्त होगी, अंशों की संख्या प्राप्त होगी, वही क्या कहलाएगी आपकी विशिष्ट घूर्णन कहलाता है, ठीक है। इसका सूत्र आपका ये है, ये आपका क्या है, अल्फा और डी से टी, जहां डी आपका क्या है, डी है सोडियम प्रकाश, क्या है, सोडियम प्रकाश, और टी क्या है, तापमान, ठीक है, जिस पर हमें घूर्णक निकालना है, ठीक है, जिस पे हमें घूर्णक निकालना है। यहाँ पर ये आपको जो अल्फा दे रखा है ये क्या है, ये आपका ऑब्जर्व वैल्यू होता है, क्या है, सॉरी।
ओ बी ऑब्जर्व वैल्यू होता है, ठीक है, यानी कि आपेक्षिक मान, इसको मान लिया जाता है, ठीक है, अपेक्षाकृत। ये क्या है, लंबाई है, ठीक है, <clears throat> कितनी, दस सेंटीमीटर। और ये क्या है आपका सांद्रता, सी क्या दर्शाता है, सांद्रता को दर्शाता है, जो सांद्रता कितनी, एक ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर या <clears throat> एक ग्राम प्रति एम एम, ठीक। तो ये इस तरह से आप विशिष्ट घूर्णन को दिखा सकते हो। तो <clears throat> ये हमारा इसके आगे की कहानी है, जो हमें प्लेन पोलराइज्ड लाइट मिली थी उसके आगे कौन सा पदार्थ इसको मतलब रोटेट कर देगा, तो वही यहाँ पर आप एक सॉल्यूशन ले रखा है हमने, ठीक है। ये सॉल्यूशन है आपका जहाँ से इस लाइट को गुजारा जाएगा। कौन सी लाइट को, समतल प्रकाश, समतल ध्रुवित प्रकाश की लाइट को यहाँ से गुजारा जाएगा, जो या तो आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी हो जाएगा, यानी कि दाईं तरफ को वैसे होना चाहिए, मतलब सीधा ये है ना, तो सीधे से कितना इतना आपका ये झुक गया, ठीक है, राइट हैंड साइड को, तो इसको हम क्या कहेंगे, डी, क्या कहेंगे, डी या धन चिन्ह से इसको हम प्रदर्शित करेंगे, या कह सकते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी। देखो ये दिखाया गया आपका, ठीक है, सेम। या आपका क्या हो सकता है, और ये आपका होना चाहिए वैसे, लेकिन ये ना होकर क्या होगा आपका ये ये कंडीशन, तो ये कैसा हो गया आपका लीवो रोटेटरी, ठीक है, स्मॉल एल या माइनस चिन्ह से इसको प्रदर्शित करते हैं, तो ये लीवो रोटेटरी हो गया। तो यहाँ पे ये दो कंडीशंस आपको देखने को मिल जाती हैं, जब एल और डी फॉर्म, ठीक है, इन दोनों को हम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मिला देते हैं, क्या करते हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इन दोनों को मिला देते हैं, तो जो हमें नया मिश्रण मिलता है उसे हम कहते हैं रेसिमिक मिश्रण, क्या कहते हैं, रेसिमिक मिक्सचर उसको हम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है प्रकाशिक समावयवता के कारण क्या क्या रीजन है प्रकाशिक समावयवता के, तो कह रहा है लावेल व वानटॉफ, तो ये दो वैज्ञानिक थे लावेल एंड वानटॉफ, इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था कि कार्बन परमाणु एक समचतुष्फलक के मध्य में स्थित रहता है, यानी कि जो कार्बन हमारा परमाणु होता है वो कहाँ रहता है, एक समचतुष्फलक के मध्य में कुछ इस प्रकार से स्थित रहता है, ठीक है, इस तरह से ये ये इनने कहा था, ठीक है, लावेल और वानटॉफ ने। और कह रहा है और इस इसके चारों कोनों की और कार्बन की चारों संयोजकताएं दिष्ट होती हैं, जो चारों कोने होते हैं इनमें कार्बन की चारों संयोजकताएं यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, दिष्ट यानी कि डायरेक्टेड लगी रहती हैं। कह रहा है यदि इस प्रकार के कार्बन परमाणु पर चार भिन्न समूह जैसे ए बी सी डी, चार भिन्न यानी कि चारों समूह कैसे होंगे आपके, अलग अलग लगे होंगे, ठीक है, ए बी सी और डी चारों कैसे होंगे, अलग अलग होंगे। तो कह रहा है तो वह असममित यानी कि असिमेट्रिक हो जाता हो जाता है। कैसा होता है, असिमेट्रिक। सिमेट्रिक वह चीज होती है जिसको बीच में से अगर हम काटें तो बराबर बराबर दो भागों में बट जाए, ठीक है, कहीं से भी बीच में से आप काट लो तो वह बराबर बराबर दो भागों में अगर बट रहा है तो वो कैसा होता है, सिमेट्रिक होता है, यानी कि सममिति में होता है। कैसा होता है, सममिति में होता है। और अगर वह नहीं बट रहा है तो कैसा होता है, असममित। कैसा होता है, असममित, ठीक है।
असिमेट्रिक, ठीक। तो यहाँ पर कैसा हो जाएगा भी चारों डिफरेंट होंगे तो बीच में से आप काटोगे तो आपको बराबर बराबर दो भागों में नहीं बटेगा, क्योंकि यहाँ अलग परमाणु होगा, ये अलग परमाणु होगा, ये अलग, ये अलग, तो वह कैसा होगा, असिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार के कार्बन परमाणु को किसी भी तल से, इस प्रकार के कार्बन परमाणु को आप अगर किसी भी तल से काटोगे तो वह दो समान भागों में नहीं बट पाएगा, ठीक है। तो कह रहा दो समान भागों में विभक्त नहीं कर सकते हैं, और कह रहा समूह की दो व्यवस्थाएं संभव हो जाती हैं। तो समूह जो है उनकी दो व्यवस्थाएं संभव हो जाती हैं। अभी हम देख रहे हैं नीचे कह रहा दर्पण में ये एक दूसरे के प्रतिबिंब क्या होते हैं, इनेंशियोमर। तो आपसे इनेंशियो <clears throat> इनेंशियोमॉर्फ होते हैं, ठीक है, एक दूसरे के क्या कहते हैं, प्रतिबिंब रूप। तो यहाँ पर आपको इनेंशियोमर भी पूछ सकता है, क्या कहता है, ई इनेंशियो, इनेंशियोमर भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है, प्रतिबिंब रूप यानी कि प्रतिबिंब इसको कहते हैं, ठीक है। ये क्या है, इनेंशियोमॉर्फ प्रतिबिंब रूप होते हैं, इसलिए इस गुण को प्रतिबिंब रूपता कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रतिबिंब रूपता कहते हैं, इनेंशियोमॉर्फिज्म कहते हैं, ठीक है। कह रहा है इनमें से एक दक्षिण ध्रुवक घूर्णक तथा दूसरा वाम ध्रुवक घूर्णक होता है तथा एक दूसरे पर अध्यारोपित यानी कि सुपर इम्पोज्ड नहीं किए जा सकते। सुपर इम्पोज्ड मतलब हम इसको उठाकर इस पर रखें, जैसे हम अपना हाथ ये वाला उठा के इस हाथ पर रख लेते हैं, ठीक उसी तरह से अगर हम इस वाले पहले वाले एटम को दूसरे वाले एटम पे अगर हम इस तरह से रखें तो बिल्कुल सेम जिस तरह से हमारा हाथ है रखा जा रहा है, क्या उसी तरह से वो रखा जाएगा तो तो ठीक है, और अगर नहीं रखा जा रहा है तो सुपर इम्पोज नहीं होगा, ठीक है, एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होगा। तो ये आपका देख लो कार्बन का परमाणु है जिसपे चार भिन्न भिन्न संयोजकताएं लगी हुई हैं, ए ए बी सी और ये डी। और ये क्या है आपका मिरर है, क्या है, मिरर, मिरर। तो मिरर में देखोगे तो क्या होता है, मिरर में <clears throat> मतलब बिल्कुल एकदम अपोजिट बन जाता है। ये अगर ये अगर मेरा मैं अगर इस अपना हाथ ये लगाऊं तो मिरर में क्या होगा, मिरर में क्या होगा, सेम ऐसा ही बिल्कुल उल्टा ऐसा मुझे दिखाई देगा ये, ठीक है। अगर ये लगाऊंगा तो बिल्कुल सेम ऐसा ही दिखाई देगा मुझे, यानी कि अंगूठा इधर है तो उसका अंगूठा भी मेरी तरफ होगा, ये उंगली मेरी इधर है तो उस वाले की उंगली भी इधर ही होगी। तो यहाँ पर देख लो अगर हमने ये मिरर लगा दिया तो ये डी डी मिरर के पास है तो इधर भी डी मिरर के पास ही दिखाई देगा, ए मिरर से दूर है तो इधर भी ए मिरर से दूर ही दिखाई देगा, बी ऊपर है तो आपको मिरर में भी ऊपर ही दिखाई देगा, सी नीचे है तो सी नीचे ही दिखाई देगा। तो ये क्या है, एक <clears throat> ये प्रतिबिंब रूप है, क्या है, प्रतिबिंब रूप, यानी कि एक दोनों क्या है एक दूसरे के इनेंशियोमॉर्फ, इनेंशियोमॉर्फ है, ठीक है, इनेंशियोमॉर्फ है। लेकिन अगर हम इसको उठाकर इसको ऐसे ही उठाकर इस पे रखना चाहें तो ये इस पे ऐसे ही नहीं रखा जाएगा, क्योंकि डी इसका यहाँ पर है, डी कहाँ होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था, ठीक है। और यहाँ पर क्या होना चाहिए था, ए, यहाँ पर क्या होना चाहिए था आपका ए, तब रख जाता। सी तो सी है और बी तो बी है, ठीक है। तो सी सॉरी ए और डी इनकी वजह से ये सुपर इम्पोज नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा आपका, सुपर इम्पोज नहीं है, ठीक।
तो ये तो था हमारा, हमने क्या पढ़ा था, त्रिविम समावयवता यानी कि स्टीरियो आइसोमरिज्म, स्टीरियो आइसोमरिज्म। तो ये तो स्टीरियो आइसोमरिज्म था। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे हुए बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको हमारे सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहें। और साथ ही साथ लाइक बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि जिससे हमें मोटिवेशन मिलता और हम आपको और अच्छे से पढ़ाने की कोशिश करते हैं, नए नए वीडियो लाएंगे, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा क्वेश्चन लेके। और साथ ही साथ बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो हमने आज पढ़ा है, इससे पहले जो भी हमने वीडियो पढ़े हैं उन सभी का अगर किसी का भी आपको PDF फॉर्म चाहिए, ठीक है, PDF फॉर्म चाहिए तो उसी वीडियो के, यानी कि आज का, आज के वीडियो में आपको लिंक मिल जाएगा, और इससे पहले जो वीडियो हो उन सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इनका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, PDF फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई जो है अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ। Thank you.